This is Anil and welcome to SUN 7H. दोस्तों, बिहार सरकार शिक्षा विभाग की तरफ से दोस्तों ये लेटर जारी किया गया है, जो B.Ed करके वन टू फाइव में शामिल हैं दोस्तों, उनसे संबंधित है दोस्तों। उनकी पूरी सूची मांगी जा रही है दोस्तों। इसी से संबंधित ये आपका शिक्षा विभाग की तरफ से लेटर जारी किया गया है। देख लीजिए यहाँ पे प्रेषक है सुनील कुमार, अपर सचिव सेवा में सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी बिहार, सभी डीईओ को ये लेटर लिखा गया है दोस्तों। देख लीजिए विषय है यहाँ पे बिहार राज्य में छठे चरण के शिक्षक नियोजन में वर्ग कक्ष वन टू फाइव में प्राथमिक शिक्षक के रूप में कार्यरत B.Ed योग्यताधारी शिक्षकों की सूची उपलब्ध कराने के संबंध में है दोस्तों। वन टू फाइव में जो भी B.Ed करके और अभी अपनी सेवाएं दे रहे हैं दोस्तों, जिनका चयन छठे चरण में हुआ था, उनकी सूची यहाँ पे मांगी जा रही है। यहाँ पे देखिए महासुपयुक्त विषय कहना है कि विषयगत मामला B.Ed योग्यताधारी अभ्यर्थी को वर्ग वन टू फाइव तक के शिक्षक के पद पर नियुक्ति करने से संबंधित है। सिविल अपील संख्या five zero six eight slash two zero two three Devesh Sharma बनाम भारत सरकार एवं अन्य के विरुद्ध में दिनांक 11 अगस्त 2023 को माननीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा अपील को स्वीकृत किया गया तथा एनसीटी नई दिल्ली की अधिसूचना संख्या अट्ठाईस छः दो हज़ार अठारह, जिसमें B.Ed योग्यताधारी को छः माह के ब्रिज कोर्स करने वाले अभ्यर्थी को प्राथमिक शिक्षक के पद पर मान्यता दी गई थी, के खारिज करने संबंधित राजस्थान उच्च न्यायालय के आदेश को बरकरार रखा गया। दोस्तों यहाँ पे ये आपको बताया गया है कि 11 अगस्त 2023 को सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो आदेश आया था दोस्तों, उन्होंने B.Ed करके जो वन टू फाइव में शामिल है उन लोगों को बाहर किया था, राजस्थान के पर्सपेक्टिव में था। उक्त सिविल अपील के आदेश को सुस्पष्ट करने के उद्देश्य से कई राज्यों द्वारा माननीय सर्वोच्च न्यायालय में miscellaneous application diary number four three zero three slash two zero two four Devesh Sharma बनाम भारत सरकार एवं अन्य आई ए संख्या triple seven four one slash two zero two four दाखिल की गई, जिसमें दिनांक 8 अप्रैल 2024 को दोस्तों माननीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा स्थिति स्पष्ट की गई कि सिविल, सिविल अपील संख्या five zero six eight slash two zero two three Devesh Sharma बनाम भारत सरकार एवं अन्य आदेश की तिथि 11 अगस्त 2023 का प्रभाव रिट्रोस्पेक्टिव नहीं होगा, मगर वैसे अभ्यर्थी पर यह आदेश प्रभावी होगा जिसकी नियुक्ति वाद के लंबित रहने के क्रम में सशर्त दी गई थी। मतलब दोस्तों जिन लोगों का ये को ये मामला बहुत पहले से चला आ रहा था और जिन लोगों को ये कहा गया था, जिन लोगों को नियुक्ति पत्र दी गई थी कि आपका सशर्त नियुक्ति पत्र है, जो भी सुप्रीम कोर्ट का आदेश आएगा उसको यहाँ पे माना जाएगा या हाई कोर्ट का जो आदेश होगा उसके हिसाब से आपकी आपकी जो नियुक्ति है वो बरकरार भी रह सकती है या उसे रद्द भी किया जा सकता है दोस्तों। ये बातें यहाँ पे कही जा रही हैं। माननीय पटना उच्च न्यायालय, दोस्तों बिहार के पर्सपेक्टिव में आइए, यहाँ पे क्या कुछ है, यहाँ पे आपका 5053 केस था। तो माननीय पटना उच्च न्यायालय C W J C number five zero five three two zero two one Lalan Prasad Yadav बनाम बिहार राज्य एवं अन्य आदेश तिथि 6 दिसंबर 2023 के कंडिका सिक्स एवं सेवन के अवलोकन से स्पष्ट होता है कि छठे चरण के शिक्षकों की नियुक्ति के क्रम में बिहार राज्य में भी एनसीटीई के अधिसूचना दिनांक 28 छः 2018 28 जून 2018 के आधार पर B.Ed योग्यताधारी छः माह के ब्रिज कोर्स के साथ अभ्यर्थियों को शिक्षक के पद पर नियुक्ति सशर्त की गई थी। बिल्कुल ये सही है कि जिनका भी योगदान हुआ था उन लोगों का ये कंडीशन था कि उनका छः माह के अंदर ब्रिज कोर्स हो जाना चाहिए। सरकारी अधिवक्ता द्वारा माननीय न्यायालय में भी सशर्त नियुक्ति की बात स्वीकार की गई है। C W J C number five zero five three slash two zero two one कंडिका six एवं सेवन निम्नवत द्रष्टव्य है। तो दोस्तों यहाँ पे ये बात यहाँ पे कंडीशनल था कि जो भी B.Ed किए हुए हैं वन टू फाइव में शामिल होंगे, उन्हें छः माह का ब्रिज कोर्स करना होगा दोस्तों। लेकिन ये छः माह का जो ब्रिज कोर्स है ये सरकार खुद करवाएगी, यह एक इन सर्विस ट्रेनिंग होगा, इसमें अभ्यर्थियों की कोई सहभागिता नहीं है, अभ्यर्थी खुद ये कोर्स जा कर के नहीं कर सकता है, ऐसा बिहार सरकार के तरफ से बिल्कुल भी नहीं कहा गया। इस संबंध में कई बार प्राथमिक शिक्षा निदेशक से भी हम लोग मिलने का काम किए थे दोस्तों, उनके तरफ से यही बोला गया था कि ये जो कोर्स है ब्रिज कोर्स वो आपको करवाया जाएगा, सरकार के तरफ से इन सर्विस है और ऐसी ही कंडीशन भी है दोस्तों। यह भी उल्लेखनीय है कि C W J C number five zero five three two zero two one Lalan Prasad Yadav बनाम बिहार राज्य एवं अन्य आदेश तिथि 6 दिसंबर 2023 से उद्भूत एम जे सी संख्या one two double three slash two zero two four one two three four slash two zero two four एवं one two four five slash two zero two four में कारण परीक्षा के क्रम में B.Ed योग्यता के आधार पर वर्ग वन टू फाइव कक्षा में नियुक्त शिक्षकों का विवरण प्राप्त किया जाना अपेक्षित है। यह भी अंकनीय है कि C W J C number five zero five three two zero two one माननीय न्यायालय के आदेश तिथि 6 दिसंबर 2023 के विरोध में बिहार सरकार के द्वारा भी माननीय सर्वोच्च न्यायालय में S L P diary number one seven nine four eight slash two zero two four Naveen Kumar एवं अन्य में इंटरवेनर बनने के लिए वाद दायर किए हैं ताकि छठे चरण में सशर्त नियुक्त शिक्षकों को राहत प्रदान की जा सके। दोस्तों देखिए, अब सुप्रीम कोर्ट में बिहार सरकार की तरफ से भी ये एस एल पी एक दायर की जा रही है दोस्तों। ठीक है, ये जो केस है आपका नवीन कुमार को लेकर के है, उसी केस में यहाँ भी इंटरवेन किया जा रहा है। बिहार सरकार की तरफ से नवीन कुमार एवं अन्य में इंटरवेनर बनने की बात की जा रही है। अतएव निर्देश दिया जाता है कि वर्ग वन टू फाइव में B.Ed के योग्यता के आधार पर छठे चरण या उसके बाद नियुक्त शिक्षकों का विवरण संलग्न विहित प्रपत्र में एक पक्ष के अंदर, एक पक्ष मतलब पंद्रह दिनों के अंदर विभागीय मेल पर पूर्ण विवरण के साथ उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें। तो दोस्तों देख लीजिए, ये जो आपका बिहार सरकार अब सुप्रीम कोर्ट में जा रही है, जो भी B.Ed के वन टू फाइव में शामिल है दोस्तों, उन लोगों को राहत दिलाने के लिए दोस्तों। और ये जो केस है वे नवीन कुमार एवं अन्य में इंटरवेनर के लिए दोस्तों ऐसा सुनने में आ रहा है कि ये वाला जो केस है वो शायद छत्तीसगढ़ से रिलेटेड है। हालाँकि अभी तक पूरी जानकारी नहीं मिली है कि इस केस में क्या कुछ है दोस्तों, और इसके बारे में भी आपको पूरी जानकारी मैं वीडियो के माध्यम से दूंगा कि आखिर ये जो केस है, इस केस में जो कंडीशंस है क्या वो बिहार जैसे ही कंडीशंस हैं, लेकिन ऐसा यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं दिखाई देता है दोस्तों, क्योंकि छत्तीसगढ़ तक, जहाँ तक दोस्तों मुझे याद है, छत्तीसगढ़ में जो डिसीजन आया था दोस्तों, और उसके बाद वहाँ पे नियुक्ति पत्र बांटा गया था, कंडीशनल था वहाँ पे, लेकिन बिहार में जो नियुक्ति पत्र बांटा गया था दोस्तों वो कहीं से भी कंडीशनल नहीं था। तो इसे उस केस के साथ टैग नहीं किया जाना चाहिए था बिहार सरकार को, क्योंकि वहाँ का मामला कुछ अलग है दोस्तों और बिहार का मामला कुछ अलग है। इसी के संबंध में ये जो लेटर जारी किया गया है और इसी को लेकर के बिहार सरकार के तरफ से दोस्तों ये देखिए, जो भी छठे चरण में नियुक्त हुए थे उनका पूरा विवरण यहाँ पे मांगा जा रहा है। ठीक है, क्रम संख्या है, शिक्षक का नाम है, पिता पति का नाम है, पदस्थापन विद्यालय का नाम है, अंचल प्रखंड मतलब किस प्रखंड में वो है, अब नियुक्ति तिथि कब है, B.Ed योग्यताधारी हैं तो नियुक्ति की तिथि के दो वर्ष के अंदर छः माह का ब्रिज कोर्स किए हैं या नहीं। दोस्तों देख लीजिए, ये चीज़ें मांगी जा रही हैं, जबकि इन्हें खुद भी मालूम है दोस्तों कि ये जो B.Ed योग्यताधारी हैं उन्हें छः माह का जो ब्रिज कोर्स है वो सरकार को खुद करवाना है। इसके लिए कई बार आवेदन सचिवालय में प्राथमिक शिक्षा निदेशक या अपर मुख्य सचिव को दिया गया है दोस्तों। शिक्षक शिक्षिका द्वारा अगर B.Ed का अतिरिक्त दो वर्षीय डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन या उसके समकक्ष कोई सर्टिफिकेट प्राप्त किया हो तो उसका पूर्ण विवरण दे, यथा कोर्स का नाम, पूर्ण करने की तिथि तथा संस्थान का नाम आदि, ये भी मांगा जा रहा है।
यदि कोई शिक्षक शिक्षिका है B.Ed जो किए हैं वन टू फाइव में शामिल हैं, यदि उन्होंने डीएलएड भी करा है कहीं से तो उसकी भी पूर्ण जानकारी यहाँ पे मांगा गया है। तो जो भी B.Ed किए हुए हैं और वन टू फाइव में शामिल है दोस्तों, यदि आपके पास डीएलएड से संबंधित किसी भी तरह का कोई सर्टिफिकेट है तो ज़रूर दीजिएगा दोस्तों, ठीक है। और लास्ट में ये आपका अभियुक्ति है, ये सारे जिला शिक्षा पदाधिकारी को, जिला कार्यक्रम पदाधिकारी स्थापना को देना है दोस्तों। इसी के संबंध में ये आदेश जारी किया गया है। बहरहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। आप SUN 7H के साथ बने रहें। धन्यवाद।